अक्सर हाइवेस पर ही गाडियों के टायर फटने की घटनाएं सबसे ज़ादा होती है पर सवाल यह है कि ऐसा होता क्यूं है तो चलिए मैं आपको बताता हूँ Actually, International Standards के हिसाब से गाडियों के टायर्ज में 25 PSI से ज़ादा प्रेशर की हवा नहीं भरी जानी चाहिए लेकिन इंडियन्स क्या करते हैं एवरेज को बढ़ाने के लिए और फ्यूल को सेव करने के लिए टायर्ज के अंदर 35 से 45 PSI की हवा भर लेते हैं अब जब हाईवे पर वो गाडि दोडाते हैं तो टायर्ज इतने गरम हो जाते हैं कि अंदर की जो हवा है वो फैलने लगती है और फैलने से इतना जादा प्रेशर बन जाता है कि टायर बर्स लो जाता है टायर फट जाता है इसलिए अपने गाडियों के टायर्स में 25 PSI से जादा की हवा ना भरें कई बार पेट्रोल पंपे ओईल भरवाने के बाद हमारे दिमाग में वहम रह जाता है कि जितने पैसे दीएं क्या पता होतने का ओईल उसने डाला भी है क्या मैं तो मीटर बड़े अच्छे से देख रहा था लेकिन फिर भी ओईल थोड़ा कम लग रहा है अगर ऐसे वहम आपके भी दिमाग में आते हैं तो मेरे पास इसका एक इलाज है जब भी आप पेट्रोल पंप से ओईल भरवाएं तो कभी भी 100 रुपे, 500 रुपे, 1000 रुपे, 1 लिटर 5 लिटर, 10 लिटर, फुल टेंग, ऐसे नंबर्स, जोकी प्रडिक्टिबल नंबर्स हैं, उनमें ओईल ना भरवाएं क्योंकि ऐसे प्रडिक्टिबल नंबर्स से मशिन फिक्स हो सकती है और आपको कम ओईल डिलिवर हो सकता है इसकी बजाए आप लोग 100 की जगा 110 का भरवा लिजे 500 की जगा 550 का भरवा लिजे 1 लिटर की जगा 7 लिटर, 10 लिटर की जगा 12 या 13 लिटर देखे, जनरली ये लोग जैन्वन होते हैं लेकिन फिर भी, अगर कोई ऐसा करने की कोशिश करे तो आप बच सकते हैं